हमें जिन्दगी भर एहसास रहता है यादगार पलों का ऐसे पल जो कहीं खोन जाएं रोजमर्णा की जिन्दगी हमें कुछ दूर तक तो जरूर ले जाती है लेकिन हमारी मन्जिल तक नहीं यहां का नीला काश, गहरा पानी, चान, सुरज हमारी ये बुनते हैं ऐसे ही यादगार शणों का एक अदपुथ जाल जिसमें खो जाना हमें अच्छा लगता है जीवन का एक अनोखा सब पहलू, जहां आप एक जगे खड़े रहना भी चाहें, तब भी इसकी उर्जा आपको अपने साथ खीच कर ले जाती है लक्ष द्वीब, सपनों का द्वीब, लक्ष द्वीब या लेकडिव आईलेंड ये द्वीब समू भारत का सबसे चोटा केंदर शासित प्रदेश है लक्ष द्वीब इस नाम का मतलब होता है एक लाख द्वीब लेकिन असल में यहां केवल 36 द्वीब हैं जिन में से 10 द्वीबों पर ही लोग रहते हैं शांत और लुभावने बातवरण के लिए जाना जाता है लक्ष द्वीब परेटकों के दिलों को चू लेता है लक्ष द्वीब इन द्वीबों की कहानी में जैसे खो जाते हैं आप और अपने साथ ले जाते हैं कभी न भुलाने वाली आदे जमीन पर अगर ये अद्भुत नजारा है तो गहरे सागर के अंदर है अनोखा रंग बिरंगी समुद्री जीवन निसर्ग की इस देन का यहां पूरा पूरा आनंद उठाई कदमत या कवरत्ती में आप पैडी सर्टिफाइड परशीक्षकों से बढ़ियां परशीक्षन पाकर विश्व की बहतरीन अंच्वी डाइव साइट्स देख सकते हैं लक्षदीव के पास डूबे हुए प्राचीन जहाजों को देखने के लिए दुनिया भर से स्कूबा डाइवर्स आते हैं पानी के अंदर के अनुभव को शब्दों में डालना नामुम्किन है अनेक आकारों और रंगों से बनी हुई है ये दुनिया ये विविध तरह की मचलियां, कोरल्स और आकरशक कचूओं को देखने के लिए विशुभर से परियटक यहां इकठा होते हैं अगर आप तैरना नहीं जानते तो कोई बात नहीं आप स्नौकलिंग करके समुदरी जीवन का अनुभव ले सकते हैं मिनिकोई द्वीब पर स्कूबा डाइविंग और स्नौकलिंग की सुविधाएं उपलब्द हैं यहां के कुशल प्रशीक शक आपको सुन्दर से सुन्दर डाइव साइट्स दिखाने ले जाएंगे यह है कालपेनी, यहां का एक और द्वीब जहां स्नौकलिंग के लिए बढ़िया समुद्री जीवन है और कालपेनी के पास थित चरियम द्वीब तो अब विश्वस्तर का परेटन स्थल बनने जा रहा है अगर आप पानी के अंदर नहीं जाना चाहते हैं तो आप कांच के तल वाली बोट में बैट कर भी समुद्री जीवों को देख सकते हैं इस ग्लास बोट की खास पात ये है कि आप कोई भी परिशानी उठाए बिना इस रंगी नजारों का आनन उठा सकते हैं यहां के ज्यादातर द्वीपों पर जैसे कवरत्ती, गदमत, मिनिकोई, कालपेनी, अगत्ती और बंगरन द्वीपों पर परेटकों के लिए ये सुविधा उपलब्ध है अगर आप और भी एडवेंचरस फील कर रहे हैं तो सवारी कीजिए बनाना बोट की पानी की लहरों पर उपर नीचे होती इस बनाना बोट की राइट आप कभी भूल नहीं पाएंगे या आप अपने नविगेशनल स्किल्स को परखने के लिए काया किंग भी कर सकते हैं यहां आप विंड सर्फिंग भी कर सकते हैं मस्त हवा के जोकों का मज़ा लेते हुए सेलिंग का भर पूर आनंद उठाइए या फिर स्कीज पहन कर पानी पर स्पीड बोट के साथ खिचने का मज़ा लीजिए वोटर स्किंग का अनुभव एक बार लें तो बार बार वही करने का मन करता है लक्षद्वीप में आप जहां भी जाएंगे वहां आप निसर्ग की सुन्दर्ता का भर पूर आनंद उठा सकते हैं और पैरसेलिंग की मदद से आप आसमान में उड़कर इस सौंदर्य का मज़ा ले सकते हैं रोमांच और सहस में रूची रखने वाले परेड़कों के लिए ये बिलकुल सही एक्टिविटी है पानी से जुड़ी सभी एक्टिविटी के लिए कडमत मशूर है लेकिन पास के कई द्वीपों पर भी ये सुविधाएं उपलब्ध है अगर आप खुद ब्रेक लेना चाहते हैं तो आप आराम से इन लुभावने द्वीपों की सुन्दर्ता का आनंद लीजिए और अपने दोस्तों या परिवारवालों को इन पानी से जुड़ी एक्टिविटीज के मजे लूटने दीजिए इन द्वीपों के अंचुए से समुद्र तटों पर रिलाक्स कीजिए सुरज की गर्माहट को महसूस कीजिए और साहस से भरे वातवरण का आनंद लीजिए निसर्ग सौंदर्य से भरपूर रहने और खाने की बढ़ियां सुविधाएं बेहतरीन प्रशीक्षक और विश्वस्तरिय सुविधाएं इन सब की वजह से आप इन द्वीपों में एक अनोखी ओरजा का अनुभव करते हैं